सबसे स्मार्ट लर्निंग चैनल ये है TRS clips Hindi. Subscribe करो, बेल आइकॉन क्लिक करो और जल्दी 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 सीखते जाओ। सर, क्योंकि आपने इतने सारे स्क्रिप्चर्स पढ़े हैं, अम, इसी Podcast पर हमने अ, गौरंगा दास स्वामी को भी होस्ट किया था। उन्होंने गरुड़ पुराण की बातें की, उन्होंने यूनिवर्स की बातें की, अ, भूलोक, स्वर्गलोक, पाताल लोक की बातें करी। पर अ, उनसे मैंने एक सवाल नहीं पूछा जो मैं आपसे पूछना चाहूँगा। उन्होंने भूतों को एक्सप्लेन किया कि भूत होते क्या हैं। उन्होंने प्रेत शब्द को एक्सप्लेन नहीं किया, उन्होंने अ, दानव शब्द को एक्सप्लेन नहीं किया। तो I would love for you to explain कि पहले तो आपके अकॉर्डिंग जो आपने शास्त्रों में पढ़ा है उसमें भूतों के बारे में क्या लिखा गया है, और फिर प्रेत और दानव और ये सब चीज़ें क्या होती है, इनमें अंतर क्या होता है?
हमारे तीन शरीर होते हैं, एक स्थूल शरीर, एक सूक्ष्म शरीर, एक कारण शरीर। स्थूल शरीर तो हमारे अनुभव में है, सूक्ष्म शरीर है मन, बुद्धि, अहंकार इत्यादि, और कारण शरीर है हमारे अनंत जन्मों के संस्कार। अब मान लो किसी से किसी ने आत्महत्या कर दी, अपनी स्वेच्छा से उसने स्थूल शरीर को नष्ट कर दिया। भगवान कहते हैं भी ये अधिकार तुमको नहीं था, ठीक है तुम अपने कर्मों का फल भोग रहे थे और तुमने शरीर को ही नष्ट कर दिया। अब इसका दंड ये है कि कुछ समय तक तुम अशरीरी रहोगे, यानी तुमको स्थूल शरीर नहीं मिलेगा। तो वो जो आत्मा बिना स्थूल शरीर के भटकती है उसको कहते हैं भूत। और वो एक दर्दनाक स्थिति होती है, उसकी इच्छाएं हैं, पूरा करने की कोई सुविधा नहीं है, तो इसलिए वो चाहती है कि किसी के शरीर में आए तो इच्छाओं को पूरा करें। तो वो भूतों में विभिन्न, जैसे फरिश्तों में भी अलग-अलग कक्षाएं होती हैं। अब ये सब बातें मैं डिस्कस नहीं करता, लेकिन आप पूछ रहे हो <laughs> तो विभिन्न कक्षाओं के farishtay होते हैं।
सॉरी सर।
तो इसी प्रकार से भूतों में भी अलग-अलग प्रकार की कक्षाएं होती हैं, उनकी शक्ति कितनी है। जैसे एक ब्रह्म राक्षस होता है, बड़ा शक्तिशाली इत्यादि, है ना। तो उनकी जो अपनी पावर थी, अब वो भूत बने तो उतनी पावर के साथ बन गए, तो वो ज़्यादा नुकसान कर पाते हैं। और कोई है उसकी पावर कमती है या उसके अंदर दुर्विचार कमती है तो कम नुकसान करती है। तो ये ईवल साइड है एक संसार की।
और उसी तरह farishtay क्या होते हैं सर?
जैसे कि आपने भूतों के बारे में बात करी, आपने फरिश्तों के बारे में भी बात करी, और ये क्रिश्चियनिटी में भी पाया जाता है, आर्च एंजल माइकल जैसे, गैब्रियल, आर्च एंजल गैब्रियल।
हाँ। हाँ, गैब्रियल, हाँ हाँ,
तो आ, ये सब होता क्या है, और क्या इंडियन कल्चर में भी फरिश्तों की बातें होती हैं, और क्या ये जो आर्च एंजल माइकल है, आर्च एंजल गैब्रियल है, ये एक्चुअली I am sure कि मतलब इन, इनकी कोई नेशनैलिटी नहीं है, ये अमेरिकन नहीं है, ये ब्रिटिश नहीं है।
सही बात है।
आ, जी सर।
नेशनैलिटी तो हम लोग बनाते हैं ना, इनके लिए कौन सी नेशनैलिटी?
आ, पर हमारे कल्चर में है इनके पैरेलल्स, जैसे कि कहा जाता है ना कि ज़ीउस देवता का पैरेलल इंद्र भगवान है, तो उसी तरह इनके भी पैरेलल्स क्या है?
अब देखो हमारे यहाँ पे तैंतीस करोड़ देवता हैं, तैंतीस करोड़। तो ये जो तैंतीस करोड़ देवता हैं ये भगवान नहीं है, ये विभिन्न कक्षाओं के farishtay हैं। तो उनमें कुछ ज़्यादा ऊंचे हैं, जैसे इंद्र है, वरुण है, कुबेर है। जैसे आपने कहा कि पैरेलल है, इंद्र जो है देवराज, वो वर्षा का का देवता है, और ग्रीस में जियस है, he is also the god of rain. तो वो बहुत सारे पैरेलल्स हैं उसमें। तो ये फरिश्तों की विभिन्न कक्षाएं हैं और ये फैक्ट में हैं, किंतु पाश्चात्य जगत में इन पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है और हमारे यहाँ पर इतना उनको एम्फसाइज नहीं करते। तो हमारे यहाँ महत्व है कि भाई तुम उस एक की शरण में जाओ, सबकी देखभाल हो जाएगी। जैसे वृक्ष है, आपने वृक्ष के जड़ पर पानी डाला तो उसके पत्र पुष्प फल फूल में अपने आप चले गए।
हम्म।
तो ऐसे ही हम सब के ऊपर पांच ऋण हैं, उनमें एक है देव ऋण, ये सब देवी देवताओं के प्रति हमारा ऋण है। ऐसे ही है भूत ऋण, सब प्राणियों के प्रति, वो जो अर्थवर्म है, जो मधुमक्खी है, जिसके कारण सब अनाज इत्यादि उत्पन्न होता है। और ऐसे ही है ऋषि ऋण, ऋषियों के प्रति जो सप्तऋषि इत्यादि हैं। पितृ ऋण, अपने पितरों के प्रति। नृ ऋण, अब थॉमस एडिसन ने इलेक्ट्रिक बल्ब इन्वेंट किया जिसका हम उपयोग कर रहे हैं। तो ये पांच ऋण हुए मनुष्यों के ऊपर। लेकिन शास्त्र कहते हैं कि या तो सब, सब जगह जाके अपना टैक्स दो, या एक जगह इनकम टैक्स दे दो, भगवान के प्रति ड्यूटी कर दो। तो जड़ पर पानी डालने की बात हो गई, वो भगवान सब जगह अपने आप पहुंचा देंगे, कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं।